नमस्कार, मैं डॉक्टर हरीज भल्ला, किस्सा गो, कहानिया सुनाता हूँ, स्टोरी टेलर हूँ, वैसे तो डॉक्टर हूँ, आज मैं आपको हिंदुस्तान में आज के सबसे बड़े शायर, गुलजार साहब और उनके दाट के डॉक्टर के बारे में एक बड़ी मज़िदार कहानी सुना रहा हूँ, गुलजार साहब और उनके डॉक्टर के बीच में क्या बात है, डॉक्टर साहब गुलजार ने कहा, दो दिनों से लेफ साइट का मोलर बहुत दर्द कर रहा है, कुछ दर्द धड़कन के आगोश में लिप्टी इस सहमे हुए युकेलिप्टिस के पत्तों की दो भून यूही दांत पर डाल देते हैं गुलजार सहाब बोले वो छोड़ दीजी दर्द बहुत हो रहा है जरा कुछ कीजी डेंटिस ने कहा दांतों तले रूई के ख्वाब में रात की स्याही सी वो दवा दांतों के साथ बाते करके किसी पुराने नुस्के की तरह आपको कंबल सी ठंडाई देती है गुलजार सहाब बोले डाक्टर आप समझते क्यों नहीं है कि अंदर कितना दर्द हो रहा है क्रपया कुछ करके दीजी दांत की डाक्टर बोले उनका मूँ खोलकर बोले और कहा हाँ कुछ अटके हुए अलफाज है दो दांतों के बीच बहुत पुरानी कहावतों की तरह गुझती काली कंबल सी समेटी मुझी रात की गवाही दे रही गुलजार साहब बोले डाक्टर जो कुछ है उसको निकालो जल्दी दर्द सहा नहीं जा रहा प्लीज जेंटिस्ट ने कहा आस्मान के साथ गुफ्तगू करती हुई इस हिलती हुई सी कुरसी पर आप अपनी पीठ की मुलाकात फरमाएं गुलजार बोले क्या क्या करूँ मैं समझा नहीं दात के डाक्टर ने कहा ये सुई आपके इस आरहे दर्द को गुमनामी के आगोश में लुप्त कराई इन अटके अलफाजों को एक बादल की कलम से लिखे हुए आन्धी की तरहां नशे मन तक ले जाएगे इसी उजड़े हुए शेहर की खाक से जब आप जागेंगे तब आपको एक बेदखल दांत दो लाइनों का इंतजार करते हुए इस ट्रे में पड़ा मिले गा गुलजार साहब ने कहा यानि की डेंटिस कहते हैं जो बातें खुद नहीं समझ सकते हो गुल्लू भाई वो दूसरों के माथे क्यों पोद देते हो दांत निकालना पड़ेगा सड़ गया है समझे ये थी गुलजार साहब की बातचीत अपने डेंटिस से और आपने देखा के गुलजार साहब का डेंटिस भी उनसे जो बातचीत कर रहा था वो शायरी में कर रहा था वो जवाब भी शायरी में दे रहा था तो शायरों के कलाकारों के जो डॉक्टर होते हैं वो भी शायर और कलाकार हो जाते हैं ते नहां पसे बार्बाद, नहां चार।